नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों UPSSSC आयोग के माध्यम से स्वास्थ्य विभाग में इन पदों पर सीधी भर्ती, मुख्यमंत्री जी ने दिए निर्देश, इन खाली पदों पर जल्द हो भर्ती प्रक्रिया शुरू, ऑनलाइन आवेदन जल्द शुरू। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। स्वास्थ्य विभाग में किन पदों पर जो है भर्ती के लिए मुख्यमंत्री जी ने निर्देश दिए हैं और कौन से और पद हैं जिनके लिए निर्देश दिया गया है कि जल्द से जल्द यह भर्ती प्रक्रिया आयोग के माध्यम से पूरी की जाए। यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं, कारागार विभाग में 3504 पदों पर जल्द होगी भर्ती। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कारागार प्रशासन एवं सुधार विभाग में खाली पदों को भरने के निर्देश दिए हैं। वर्तमान में इस विभाग में समूह का से लेकर घा तक के 3504 पद रिक्त हैं। इसे सीधी भर्ती व विभागीय प्रोन्नति के जरिए भरा जाना है। हालांकि राज्य सरकार ने तीन दिन पहले इस विभाग में दो आईपीएस अधिकारियों को अस्थायी तैनाती दी है, जबकि तीन आईपीएस को अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। हाल ही में एक उच्च स्तरीय बैठक में अधिकारियों ने मुख्यमंत्री को बताया कि वर्तमान में विभाग समूह का के एक सौ छप्पन पद, इनमें से एक सौ सात पद जो है रिक्त हैं। इसी तरह समूह खा के सात सौ अड़तीस में से तीन सौ छब्बीस पद खाली हैं और समूह गा के और घा के क्रमशः दस हज़ार पाँच सौ तिरालीस और छः सौ बयासी पद हैं, जिसमें क्रमशः अट्ठाईस सौ आठ और दो सौ तिरसठ पद खाली हैं। ऐसे में वर्तमान में बारह हज़ार एक सौ उन्नीस में से आठ हज़ार सात सौ उनहत्तर पद पर कर्मी तैनात हैं, जबकि शेष पद खाली हैं। इसी तरह जेल वार्डर के सात हज़ार आठ सौ पंद्रह पदों में से दो हज़ार अड़सठ पद खाली हैं। इस संबंध में विभाग ने उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड को पत्र लिखा गया। इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया मई 2024 में शुरू हो सकती है। वहीं जेल के अस्पतालों में चिकित्सा अधिकारियों के एक सौ तिरपन में से छत्तीस पद खाली हैं और इन पदों पर तैनाती चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से की जाती है। इसी तरह फार्मासिस्ट के एक सौ उनचास में से एक सौ उनचास पद में से खाली है नवासी पद पर भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को पत्र भेजा गया है। यानी अब साफ हो गया है कि फार्मासिस्ट की भर्ती जो है आयोग के माध्यम से होगी और वो भी जो है सीधी भर्ती यानी लिखित परीक्षा के अनुसार जो है होगी और पीईटी के माध्यम से होने की बात कही जा रही है, क्योंकि चार हज़ार पदों पर आप लोगों ने देखा ही होगा। और इसमें दोस्तों अभी आप लोग को बता रहा हूं कि एएनएम की भर्ती का जिक्र नहीं किया गया है, लेकिन एएनएम की भर्ती भी जो है सोलह हज़ार पद खाली हैं। आप लोगों को मैंने इसके पहले के वीडियो में बताया था कि सोलह हज़ार पद एएनएम के खाली हैं महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के। जैसे ही नौ हज़ार दो सौ बारह पद भर्ती संपन्न होगी, उसके बाद दस हज़ार पदों पर जल्द ही जल्द अधियाचन आ जाएगा और उसके साथ में जैसी जो प्रक्रिया रहेगी पीईटी के माध्यम से और फिर उसके बाद मुख्य परीक्षा, शॉर्ट लिस्टिंग जैसे ही 9212 में हुआ है, इसी हिसाब से आगे की भी प्रक्रिया UPSSSC आयोग के माध्यम से की जाएंगी। और भी तमाम भर्तियां हैं, लेकिन दोस्तों जो भर्ती के लिए मुख्यमंत्री जी ने निर्देश दिए हैं वह भर्ती जल्द से जल्द की जाएगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।